मैं IPL में अपना डेव्यू रोहिश शर्मा की बज़े से कर पाया रोयल चलेंजर्स बेंगलॉर के दिगज स्पैनर यूजवेंदर चहल ने मुंबई इंडियन्स के कप्तान रोहिश शर्मा को लेकर बड़ी पृतिकरिया दी है और उने IPL में अपने डेव्यू के सराय रोहिश शर्मा को दिया है चहल की मुताबित रोहिश शर्मा की ही बज़े से वो अपना IPL में पहला मुकाबला खेल पाये थे रोहिश शर्मा और यूजवेंदर चहल के बीच काफी गहरी दोस्ती है अकसर दोनों खिलाडी साथ में नजर आते हैं और सोसल मेडिया पर भी वे एक दूसरे की पोश्ट पर कमेंट करते करते नजर आते हैं हाली में यूजवेंदर चहल ने 2013 की एक घटना का जिक्र किया है जब वो IPL में मुंबई इंडियन्स की टीम का हिस्सा थे चहल की मुदाबित रिकी पॉंटिंग से कप्तानी मिलने के बाद रोहित शेर्मा ड्रेसिंग डूम में आए और ये कहकर चोका दिया कि तेज गेंधवाजों की मददगार पिछ पर बो मुझे डेव्यू का मौका देंगे जबकि मुँबई की टीम में दो वर्ल्ड क्लास इस पैनल पहले से ही मौजूद थे बाद चीट करते हुए चेहल ने बताया है रोहित भाईया के साथ मेरे काफी अच्छे संबंध है क्योंकि हम लोग एक दूसरे को 2011 से ही जानती है तब मैं पहली बार मुंबई इंडियन्स की टीम में आया था मैं अपना IPL डेव यू रोहित भाईया की बज़े से ही कर पाया था मुझे कोई मौका नहीं मिल रहा था रोहित भाईया को केबल उस मुकाबले में रिकी पॉंटिंग की जगह कप्तान बनाया गया था वो कमरे में आये और कहा तू मैच खेल रहा है मैं ये सुनकर हैरान रह गया क्यूंकि टीम में हमारे पास हरवजन सिंग और प्रग्यान ओजा जैसे दिगज गेंदवास पहले से ही मौजूद थे और हम पहले कभी भी तीन इस पैनरों के साथ मैंनान में नहीं उतरते थे रोय श्यर्मा के बार इसका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार